पहले दोस्तों Polytechnic Learning 7-7 classes में आप सभी का हर दिख स्वागत है आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो UP Polytechnic में यह पूरे उत्तर प्रदेश में हमारे कितने कितने दोस्तों हमारे पूरे उत्तर प्रदेश में Government Polytechnic College हैं क्योंकि दोस्तों आपको कि आपको एक्षिली में Government College मिलेगा या नहीं मिलेगा मैं आपसे कह रहा हूं कि हाँ आपको Government College मिल जाएगा इतने नमरों पर मिल जाएगा मैंने इसके पहले वीडियो अप्लोड करते हैं कि कितने नमरों पर आपको दोस्तों आप यह देख सकते हैं उत्तर प्रदेश की Polytechnic संस्थाओं का विवरंड जैसा कि आप यहां पर देख रहे होंगे ठीक है यह सारा का सारा दिया गया है यहां पर आप नीचे देख रहे होंगे कि वर्स 2020 एक्शली में ऐसा है कि इस बार जो हमारे कॉलेज हैं उनकी संख्या में बढ़ोतरी नहीं हुई है इस वज़े से यह जो ऑफीसियल जो कि ऑफीसियल बेव साइट है जीकप की उसमें से यह आपको वहां से ही नोटिस अपलोड है वहां से यह डाटा यह अपलोड है तो द इसने हैं दोस्तों 150 हैं और जिसमें से 131 जिसमें से पूरिस वाले जो कॉलेज है यानि कि जो बॉइज और गल्स में दोनों पर सकते वह 131 है और जो हमारे महिला पॉली टेक्निक है जिसमें केवल गल्स पर सकती है वह हमारे 19 है ठीक है तो केवाल अभी हम लोग यहां पर की बात करें तो हमने गौर्णमेंट की सबसे सारी के सारी संस्थाओं की बारे में बात की अब बात करते हैं दोस्तों यह हमारे सारा का सारा कितना टोटल इंटेक हो सकता है यानि कि टोटल कितना एड्मिशन होना है यहां पर आप देख सकते हैं कि यह हमारा टोटल है तीनो यानि कि government added और private तीनों collegeों को मिलाकर कि यहाँ पर seat'ों का अभिवरंड दिया गया है कि 1,46,000 हमारा लगबक 1,47,000 हमारा group A के लिए seat'े हैं group B के लिए 349 इसी तरह group C के लिए group D, E और group E, E के लिए 57,568 इसी तरह के बन के लिए total यहाँ पर आप देख सकते हैं 2,49,353 सीटें यहाँ पर total हैं जिसमें से सभी group के students का यहाँ पर admission होगा तो यह सारा का सारा data रहा कि जो आपके official notice के थुरू है अब यहाँ पर हम लोग आँगे देखेंगे कि वो कितने और कहां कहां पर कौन कौन से कॉलेज उनके बारे में पूरा हम लोग यहाँ पर देखेंगे इस वीडियो को सो प्लीज आप वीडियो के साथ बने रही है ठीक है ताकि आपको पता भी चल जाएगा वहाँ आपको लिष्ट दिखाऊंगा कि किस तरीके से कहां पांक पर कितने गौर्णमेंट कॉलेज है ठीक है तो दोस्तो अभी तक आपने वीडियो को सेयर नहीं किया तो अभी तक सारे अपने सभी दोस्तों को सेयर कर दीजिए ठीक है तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह हमारी आप टेक्निकल एजूकेशन उत्तरप्रदिस लखनो ठीक है यह हमा यहां पर गौर्णमेंट कॉलेज जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो आपको क्या आसानी से आपको जो भी जितने भी गौर्णमेंट कॉलेज हैं सभी पूरे यूपी में वह सारे के सारे निकल आएंगे ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों टोटल मैं आपको दिखा हो सकता है इसे से आप समझ सकते हैं 1-47 हमारे कॉलेज का干े यहां पर बहुत किस देख सकते हैं , यह ऩसी बी पोई प्रांच से होचाई instability के लिए यहां पर मैं नहीं किया है कि किस ब्रांच के लिए के वला है यहां पर मैंने सभी ब्रांचों के लिए आपर हर एक ब्रांच मिल्ख कोई भी सकता है तो यह सारीक सार बागपत की बाद think बुलनद सहर गाजियाबाद गौतमबुन अगर बुलनद सहर सहारणपुर्ड मुरादाबाद देखे दुस्तों क्या है कि एक डिश्टिक में एक से अधित भी government college हो सकते हैं जैसे कि आप यहां पर देख रहे होंगे ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं कि यह दो college मुरादाबाद में एक तो हमारा college क्या है कि एक तो गल्स वाला है जिसमें से girls क्येबल पर्टी है और एक हमारा जिसमें girls and birds धोनtechnic वह सकता है जूसे छी सकते हैं अधिक ने तो यह सब्स्कायद ढ़कर सकते हैं यह यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो एक यह अंबेतकर नगर में जो कॉलेज है छत्रपत साहुजी महराज गॉर्मेंट पॉली टेकनिक तो हो सकता है इस टार्टिंग थोड़ा दूसरे नाम से भी हो लेकिन हाँ गॉर्मेंट उसमें जरूर मेंसन होगा कहीं न गए तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यह सारे क सारे हैं गॉर्मेंट कॉलेजों की यहां पर लिष्ट दे दी गई है जहां पर आपको डिप्लोमा फिर पॉली टेकनिक होता है तो दोस्तो मैं आसा करता हूँ कि यह सारे आपको इंफर्मेशन पसंद आई होगी दोस्तो इसी तरह की इंपोर्टेंट वीडियो देखने के प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा दोस्तों यहां पर कितने मार्क्स पर कौन कौन से कॉलेज आपको कौन सी ब्रांच मिल सकती है सारक सार मैंने अपडेट दे रखा है दोस्तों अगर आपके पास बहुत सारे डाउट्स हैं तो देखिए कमें से अब कितने टॉप जो हमारे टोटल उतर प्रदेश में कितने एड़ेट कॉलेज हैं कितने प्राइवेट कॉलेज हैं उन सभी के बारे में नेक्स्ट पार्ट में वीडियो लाऊंगा ठीक ना दोस्तों वीडियो देखने के लिए थैंक्यू